The scientific point of view paragraph number तीन तक हमने पढ़ लिया था, अब हम पैराग्राफ नंबर चार से आगे पढ़ेंगे। है कि सच एन एटीट्यूड, इस तरह का जो एटीट्यूड है, जो साइंटिस्ट लोग जो हर चीज़ को फैक्ट पर तौल करके देखते हैं, सच के तराजू पर तौल करके देखते हैं, आखिर फैक्ट क्या है, वो सच्चाई क्या है, वो धर्म में भरोसा नहीं करते, वे किसी भी चीज़ में भरोसा नहीं करते। इस तरह का जो एटीट्यूड होता है साइंटिस्ट का, leads the scientist to a curious mixture of pride and humility. वो साइंटिस्ट को ले जाती है, कहाँ ले जाती है? प्राइड, अभिमान और ह्यूमिलिटी, जिसमें अभिमान न हो, प्राइड और ह्यूमिलिटी विनम्रता, ठीक, अभिमान और विनम्रता का जो मिक्सर क्यूरियस है, जो उत्सुकता है, जो जिज्ञासुपन है, उसकी तरफ साइंटिस्ट को ले जाती है। ठीक, मतलब साइंटिस्ट जो हैं वो अभिमानी भी हो जाते हैं, उन्हें अपने आप पर गर्व भी होता है और विनम्रता भी उनके अंदर में रहती है, क्योंकि वो बात को फैक्ट फैक्ट खोजते हैं, वो सच खोजते हैं। The solar system turns out to be a group of bodies rather small in comparison with many of their neighbours. ये जो सोलर सिस्टम है, टर्न्स आउट, वो उपस्थित है, विराजमान है, to be a group of bodies, एक बॉडीज़ जो बहुत सारे जो आकाशीय पिंडों का जो ग्रुप है, उसमें से एक ग्रुप हमारा सोलर सिस्टम है, और सोलर सिस्टम जैसे असंख्य ग्रुप आसमान में हैं, ठीक है, यूनिवर्स में हैं। जैसे हमारा सोलर सिस्टम मतलब क्या है, सूर्य, सो हमारा सन और उसके जितने भी प्लानिट हैं, ठीक, वो सारे, और उसके जो उपग्रह हैं वो सारे, और जितने भी तारे आप लोग देखते हैं वो सारे, वो सारे सोलर सिस्टम कहलाते हैं। ठीक, तो बहुत ऐसे ही हमारे सोलर सिस्टम की तरह ही बहुत सारे असंख्य सोलर सिस्टम हैं। ठीक, तो उनमें से एक हमारा सूरज भी उपस्थित है, उसके एक ग्रुप के मेंबर की तरह। रैदर स्मॉल इन कंपैरिजन, वो कंपैरिजन में, तुलना में बहुत ही छोटा है। हमारा जो सोलर सिस्टम है वो बाकी सोलर सिस्टम में बहुत सारे सोलर सिस्टम से छोटा है, इससे भी बहुत बड़े बड़े सोलर सिस्टम आसमान में हैं। With many of their neighbours, अपने पड़ोसियों से कम तुलना में ये छोटा है हमारा solar system. And executing their movements according to simple and easily intelligible law laws. और ये जो हमारा सोलर सिस्टम है वो एग्जीक्यूट करता है, क्रियान्वयन करता है, काम करता है अपना, उसका जो मूवमेंट है, उसका जो मूवमेंट मतलब गति जो है उसकी, हमारा सोलर सिस्टम जो भी हमारे सोलर सिस्टम में मूवमेंट्स होते हैं, जो गतिविधियाँ होती है, ठीक, हमारा पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ घूमती है, हमारा पूरा सोलर सिस्टम ही चारों तरफ घूम रहा है, ठीक, तो इसी तरह का जो मूवमेंट्स है वो according to simple and easily intelligible laws, वो एकदम ही साधारण और एकदम सिंपल सा एक इंटेलिजिबल लॉज पर वो काम करता है। उसमें ज़्यादा नियम कानून नहीं है, वो सीधा ऐसे ही पृथ्वी घूमती है सूर्य के चारों तरफ तो बस घूम रही है, घूम रही है, उसमें कोई ज़्यादा लाई लपट नहीं है, बात समझे।
लेकिन but he himself is a rather, लेकिन वो जो है कौन, साइंटिस्ट जो है वो खुद is a rather aberrant member of the same order, वो जो है वो एक अबेरेंट मेंबर है, एक सामान्य, एबरेंट का मतलब होता है असामान्य, ठीक, असामान्य मेंबर है। किसका मेंबर है, किसका सदस्य है? The same order as the monkeys, बंदरों के अलग अलग प्रकार के समूह हैं, बंदरों के अलग अलग प्रकार के समूह हैं, ग्रुप है, उसमें से हमारा जो इंसान है वो भी बंदरों के ग्रुप का ही एक छोटा सा भाग है, ठीक। While his mind is at the mercy of a number of chemical process processes in his body, लेकिन उसका जो दिमाग है, his mind जो है, उस साइंटिस्ट का या किसी भी इंसान का जो माइंड है वो हमारे शरीर में जो in number of chemical processes होते हैं, बहुत सारे जो केमिकल चेंजेस होते हैं हमारे बॉडी में, इन हिज बॉडी, उसके बॉडी में, उस साइंटिस्ट के बॉडी में जो a number of chemical processes, बहुत सारे जो केमिकल चेंजेस होते हैं, उसकी दया पर उसके दिमाग, उसका दिमाग निर्भर करता है। आपके बॉडी में जो परिवर्तन होगा उस हिसाब से आपका दिमाग चेंज होता रहता है। अब बहुत ज़ोर से चोट लग गया तो हमारा दिमाग उस हिसाब से काम करेगा, बहुत ज़्यादा हमें खुशी हो गई तो हमारा दिमाग उस हिसाब से काम करेगा, हम दुख में हैं तो उस हिसाब से, हमारे पास खूब पैसा है तो हमारा दिमाग उस हिसाब से काम करेगा। मतलब हमारे बॉडी में जो चेंजेस हो रहे हैं, हम बीमार हैं तो हमारा दिमाग उस हिसाब से काम करेगा, हम हेल्दी हैं तो हमारा दिमाग उस हिसाब से काम करेगा। तो मतलब हमारे बॉडी में जो अलग अलग प्रकार के केमिकल प्रोसेस होते हैं उसी हिसाब से हमारे हमारा जो माइंड है वो हमारे बॉडी में जो केमिकल प्रोसेस होते हैं उसकी दया पर हमारा दिमाग काम करता है, उसकी दया से हमारा दिमाग चलता है, ठीक। विच ही कैन अंडरस्टैंड, जिसे वो समझ सकता है, वो साइंटिस्ट समझ सकता है या कोई भी इंसान समझ सकता है, but little and control hardly at all, लेकिन वो बहुत ही कम या नहीं के बराबर उस चीज़ को कंट्रोल कर सकता है, उस चेंजेस को कंट्रोल कर सकता है, अपने दिमाग को कंट्रोल कर सकता है, अपने दिमाग को कोई भी कंट्रोल नहीं कर सकता है। लेकिन हमारा सोलर सिस्टम जो है वो एकदम फिक्स जो नियम है उसका बना हुआ, उसी नियम पर काम करता है। नेचर में आप देखते होंगे जितनी भी नेचुरल चीज़ें हैं वो एक सिंपल से रूल पर काम करती है, लेकिन इंसान सिंपल से रूल पर काम नहीं करता है। इंसान के साथ परिस्थितियां बदलती रहती है। जैसे पेड़ पौधा है, एक ऐसे ही मैं छोटा सा एग्जांपल लेता हूँ मजाक के तौर पर, आपको अच्छा लगेगा। एक एग्जांपल लेते हैं कि जैसे एक छोटा सा पौधा होता है, पेड़ होता है, ठीक, वो देखिए वो क्या सब खाता है, वो धूप खाता है, धूप उसको चाहिए, ज़मीन के अंदर से खनिज लवण चाहिए, पानी चाहिए, ये सब चाहिए। वो बस उस हर एक पौधे को यही चाहिए, तो वो उससे ज़्यादा चाहता भी नहीं है। लेकिन इंसान इंसान का फिक्स नहीं है कि उसे क्या चाहिए, उसे जितना मिलता है वो उतना, मतलब इंसान का जो नेचर है वो बदलता रहता है, लेकिन नेचर का जो नेचर है, मतलब प्रकृति का जो मन है, प्रकृति का जो मूवमेंट है, वो बदलता नहीं है। वो एकदम सिंपल से लॉज पर, एक सिंपल से कानून पर वो काम करता रहता है। Simple and easily intelligible laws पर वो नेचर हमारा काम करता है, वर्क करता है, ठीक है। इन सो फार, काफ़ी हद तक, as it places all phenomena on the same emotional level. ये जो है साइंस जो है वो हर एक फेनोमेना को, हर एक घटना को, जितनी भी घटनाएँ घटती है उसे एक ही इमोशनल लेवल पर रखती है साइंस। एक ही इमोशनल लेवल मतलब सबके साथ साइंस का एक ही एक ही भावना रहता है, ठीक। कि ऐसा नहीं है कि जैसे हम लोग किसी को मान लीजिए चोट लगना, तो कई तरीके से किसी को चोट लग सकती है, ठीक। जैसे कि किसी ने किसी को पीट दिया तो चोट लग गई, कोई गिर गया तो चोट लग गई, कहीं पर एक्सीडेंट हो गया तो चोट लग गई। तो अलग-अलग घटनाओं पर हमारा जो इमोशन होता है, हमारी जो भावना होती है, वो अलग-अलग होती है। किसी ने कहीं पर झगड़ा हो गया तो चोट लग गई, मतलब हमारी भावनाएँ बदलती रहती है, लेकिन साइंस जो है वो हर एक घटना को एक ही भावना पर रखता है। The scientific point of view may be called the God's eye view. Scientific point of view जो है, मतलब साइंस के देखने का जो नज़रिया है, वो भगवान की आँख का नज़रिया कहा जा सकता है। मतलब साइंस की आँख को हम भगवान की आँख कह सकते हैं, क्योंकि ईश्वर ने जिस चीज़ को जैसे बनाया है, हमारा कर्तव्य है कि हम भी उस चीज़ को वैसे ही देखें। ईश्वर अलग-अलग भावनाओं से अलग-अलग चीज़ों को नहीं देखता होगा, उनकी नज़र में सब एक समान है, इसलिए साइंस की नज़र में भी सब एक समान है। दो लोगों की मौत अगर होती है, आगे एग्जाम्पल दिया हुआ है कि अगर एक व्यक्ति गंदा पानी पीने से मर जाए या एक को गोली लगने से मर जाए, तो साइंस की नज़र में बस दोनों घटनाएँ सेम ही है, क्योंकि वहाँ पर कंक्लूजन जो निकल रहा है, जो उसका रिजल्ट निकल रहा है, वो सेम हो रहा है, लोगों की, लोग की, व्यक्ति की मौत हो रही है, हो गई, ठीक। तो साइंस के नज़र में दोनों घटनाएँ एक ही है, लोगों के नज़र में दोनों घटनाओं में आकाश पाताल का अंतर है, इनकी भावनाएँ बिल्कुल अलग होंगी, विपरीत होंगी। तो इसलिए साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू जो है, साइंस के नज़रिए देखने का जो नज़रिया है, उसे हम ईश्वर के आंख का नज़रिया, ईश्वर का नज़रिया बोल सकते हैं। But it differs profoundly from that, लेकिन ये भेद करता है, विभेद करता है, अंतर बताता है, प्रोफाउंडली पूरी गंभीरता से, फ्रॉम that उस चीज़ से, which religions have attributed to the almighty in being ethically neutral.
जो बाकी जो रिलीजन्स हैं, बाकी जो धर्म है, जिन्होंने एट्रीब्यूट किया है, जिन्होंने जिम्मेदार ठहराया है अलमाइटी को, भगवान को जो सर्वशक्तिमान है, ठीक, जो गॉड हैं, उन्हें जिम्मेदार ठहराया है इन बीइंग एथिकली न्यूट्रल, कि ईश्वर जो है वो एथिकली न्यूट्रल है, शाश्वत रूप से, नैतिक रूप से स्थिर है, ठीक, लेकिन लोग तो नैतिक रूप से स्थिर नहीं न हैं, ठीक। इस चीज़ में जो साइंस है वो एकदम विभेद बताता है कि दोनों में अंतर बताता है गंभीरता से। Science can not determine what is right and wrong. Science ये निश्चित नहीं कर सकता कि क्या चीज़ सही है और क्या गलत है। And should not try to, और साइंस को ट्राई भी नहीं करना चाहिए कि क्या सही है क्या गलत है। आपको बस ये बताना है कि इसका रिजल्ट क्या होगा, आप रिजल्ट के बारे में बताइए, क्या सही है क्या गलत है उसके बारे में नहीं। It can work out the consequences of various actions, ये अलग अलग एक्शन का परिणाम निकाल सकता है, उसका रिजल्ट निकाल सकता है actions, but it can not pass judgement on them, लेकिन ये उस चीज़ पर अपना जजमेंट पास नहीं कर सकता, अपना निर्णय नहीं सुना सकता। हाँ, उसके बारे में उसका परिणाम क्या निकलेगा वो बता सकता है, अपना जजमेंट नहीं पास करेगा कि हाँ ये इंसान जो है, आम इंसान जो होता है वो तो हर चीज़ पर जजमेंट पास कर देता है, ये सही है ये गलत है, ऐसा होना चाहिए वैसा होना चाहिए। साइंस ये नहीं बताता है। साइंस बताता है कि ऐसा होगा तो ये परिणाम निकलेंगे, ऐसा होगा तो वो परिणाम निकलेंगे। अब वो परिणाम अच्छे हैं या बुरे हैं उससे साइंस या साइंटिस्ट को कोई मतलब नहीं है, ठीक है। The bacteriologist can merely point out that, जो बैक्टीरियोलॉजिस्ट होता है, जो बैक्टीरिया का जो साइंटिस्ट होता है, जब बैक्टीरिया पर रिसर्च करता है, जीवाणु सूक्ष्म जीवों पर, वो सिर्फ इतना बता सकता है, मेयरली पॉइंट आउट, केवल इतना पॉइंट आउट कर सकता है, इंगित कर सकता है, बता सकता है कि that pollution of public water supply, कि जो पब्लिक वाटर सप्लाई जो किया जाता है लोगों के घर, जो घर घर जो पानी भेजा जाता है शहरों में, वो जो उसमें जो पॉल्यूशन होता है, वो अगर पॉल्यूट वाटर, अगर वो गंदा पानी अगर लोगों के घर में भेजा जाएगा, is likely to cause as many deaths deaths as let off letting off a bomb in the public street. वो वैसा ही होगा जैसा कि पब्लिक स्ट्रीट में कोई बॉम्ब फेंक दिया जाए, कोई बॉम्ब जो है बम वो छोड़ दिया जाए, उससे जो मौतें होंगी उसमें, और लोगों के घरों में गंदा पानी सप्लाई किया जाए उसमें, उस दोनों में कोई अंतर साइंस के नज़र में नहीं है, क्योंकि दोनों परिस्थितियों में लोगों की मौत सेम होगी। बम फेंकने से जितने लोगों की मौत होगी, हाँ दोनों में अंतर है। एक में लोग तुरंत मर जाएंगे, एक में लोग थोड़ा लेट से मरेंगे, लेकिन कोई अंतर नहीं है, लोगों की मौत ही हो रही है। But he is no better equipped that anyone else in the possession of the knowledge he has gained. उसने जो नॉलेज गेन किया है, साइंस साइंटिस्ट ने जो नॉलेज गेन किया है, जो ज्ञान हासिल की है, और बाकी लोगों ने जो ज्ञान हासिल किया है, उसमें ज़्यादा साइंटिस्ट, ऐसा नहीं है कि साइंटिस्ट के पास बहुत ज़्यादा नॉलेज है उस चीज़ का कि पब्लिक में, पब्लिक को गंदा पानी सप्लाई किया जाए उसमें और बम फेंक दिया जाए उसमें, दोनों में अंतर बताने के लिए आपको हज़ारों लोग, लाखों लोग मिल जाएंगे, करोड़ों लोग मिल जाएंगे कि दोनों में कई तरह का अंतर है, कौन अच्छा है, कौन बुरा है, कौन बहुत घटिया है। ऑब्वियसली बम फेंकना बुरा है, लेकिन गंदा पानी सप्लाई करना भी तो अच्छा नहीं है, लेकिन होता तो है गंदा पानी सप्लाई, प्योर वाटर तो सप्लाई नहीं कर पाते हैं शहर में, तो फिर दोनों एक ही चीज़ है। खैर, मैं अभी भी ये नहीं बता रहा हूँ कि क्या सही है क्या गलत है, वो आपके ऊपर में डिपेंड करता है। और आपको भी चाहिए कि जो जिससे नुकसान होगा वो नुकसानदायक है, सिंपल सी बात है। अब उसमें नुकसान में भी आप सोचेंगे, बुरा में भी आप सोचेंगे कि ये चीज़ बुरा है और ये चीज़ अच्छा है, दोनों बुरा ही है तो क्या बुरा और क्या अच्छा हो, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि साइंटिस्ट के पास बहुत ज़्यादा ये लोगों से ज़्यादा नॉलेज है कि वो दोनों चीज़ में डिफरेंस कर सकता है, ऐसा नहीं है। फोर फोर कौन सा ज्ञान, फॉर डिटरमाइनिंग, कि वो डिटरमाइन करे, निश्चित करे, whether these two acts are equally wrong, कि वो ये नहीं बोलेगा कि ये दोनों जो एक्ट है, ये जो दोनों काम है वो इक्वली रॉन्ग है, ऐसा साइंटिस्ट नहीं बोलेगा। The enemies of science, science के जो दुश्मन हैं, जो साइंस के विरोधी हैं, नहीं मानने वाले हैं, अल्टरनेटली अब्यूज इट्स एक्सपोनेंट्स, वो इसके एक्सपोनेंट्स को गाली देते हैं, बुरा भला कहते हैं। एक्सपोनेंट्स का मतलब होता है ऐसे व्यक्ति जो व्याख्या के साथ कुछ बोलते हैं, कुछ भी बोलते हैं तो तर्क दे करके बोलते हैं, कुछ भी देते हैं, कुछ भी बोलते हैं तो उसका रीज़न और उसका जो रिजल्ट निकलेगा वो बता करके बोलते हैं, उन लोगों को एक्सपोनेंट्स कहा जाता है। ऐसे व्यक्ति को जो आम लोग हैं, जो धार्मिक लोग हैं, जो धर्म में भरोसा करते हैं, वो ऐसे व्यक्ति को बुरा भला बोलेंगे। एज ए एग्जाम्पल हम लेते हैं, जैसे कि लोग बोलते हैं कि हिंदू धर्म में पीपल की पूजा की जाती है, पीपल के पेड़ की पूजा की जाती है, बहुत बढ़िया है, ये धार्मिक आस्था से जुड़ा हुआ विषय है, कोई दिक्कत नहीं है। अब वहीं पर एक साइंटिस्ट बोलेगा कि पीपल का पेड़ बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन देता है इसलिए उसकी पूजा की जाती है। बात दोनों सेम ही है, लेकिन यहाँ पर धार्मिक आस्था का विषय है और वहाँ पर वो साइंटिस्ट बोल रहा है कि पीपल का पेड़ 24 घंटे ऑक्सीजन देता है।
तो कहने का मतलब ये है कि अब वो अगर बोल रहा है कि वो ये नहीं बोलेगा कि 24 घंटे ऑक्सीजन देता है तो इसलिए पूजा करो, लेकिन हिंदू धर्म में तो धार्मिक आस्था यही है कि पीपल के पेड़ की पूजा की जाती है और साइंस आपको उसका रीज़न बताता है कि आप उसकी पूजा क्यों करते हैं। बात समझ रहे हैं? इतना ही अंतर है। अब गाय की पूजा ले लीजिए, हिंदू धर्म में गाय को माता माना जाता है, गाय की पूजा होती है। अब साइंस कहता है कि गाय का दूध बहुत ही पौष्टिक होता है, बच्चे को माँ का दूध ना मिले तो गाय का दूध पिलाना चाहिए, बाकी कोई दूध नहीं पिलाना चाहिए, तो इसलिए उसकी पूजा की जाती है। और लेकिन हम लोग, लेकिन हिंदू धर्म में है कि गाय की पूजा इसलिए की जाती है क्योंकि वर्षों से, सदियों से गाय की पूजा की जा रही है। साइंस बताता है कि क्यों की जा रही है, लेकिन फिर उसको गाली देंगे कि नहीं ऐसा नहीं है, हम गाय की पूजा करते हैं। अब इसके पास कोई तर्क नहीं है कि क्यों पूजा करते हैं। लेकिन मैं देखिए, मैं कोई धार्मिक भावना को ठेस पहुंचाने के लिए कुछ नहीं बोल रहा हूं, बस मुझे जो समझ में आ रहा है आपको तर्क देने का, वो मैं देने का प्रयास कर रहा हूं इस चैप्टर के हिसाब से, ठीक है। उसके बाद इसके एक्सपोनेंट्स को, साइंस के एक्सपोनेंट्स को, उन लोगों को गाली देते हैं जो तर्क के साथ कुछ बातें करते हैं। फॉर, और क्यों क्यों गाली देते हैं? क्योंकि वो जो आम लोग हैं, जो धार्मिक लोग हैं, वो मानते हैं for being deaf to moral considerations, कि जो नैतिक बातें हैं, जो मैं, जो नैतिक भावनाएं हैं, उस पर, उसके खिलाफ जो, उसके प्रति जो है साइंस बहरा होता है। साइंस को नैतिकता से कोई मतलब नहीं है, साइंस को धर्म से कोई मतलब नहीं है, इसलिए लोग साइंस को गाली देते हैं। And for interfering in ethical problems, और वो जो साइंस है वो एथिकल प्रॉब्लम्स में इंटरफेयर करता है, जो नैतिक बातें हैं, जो धार्मिक बातें हैं, उसमें साइंस इंटरफेयर करता है, जो साइंस को नहीं करना चाहिए। अगर साइंटिस्ट कोई साइंस किसी रिलीजन के बात में इंटरफेयर करे तो उसको बहुत ज़्यादा गाली दी जाएगी धार्मिक लोगों के द्वारा। आप लोग देखते होंगे बीच बीच में कोई कुछ बोल देता है तो गाली दी जाती है, ठीक है। जैसे कि एक एग्जाम्पल लेते हैं हम, एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। मैंने देखा था गूगल पे या किसी साइंस के बुक में ही मैंने देखा था कि जो आप लोग सर्च कीजिएगा गूगल पे कि अंडा जो होता है वो वेज होता है, वेजिटेरियन होता है अंडा, जो अंडा खाया जाता है, बात समझे। लेकिन अंडे में जब बच्चा पैदा हो जाएगा तो वो नॉन वेज हो जाएगा। तो खाने वाला अंडा वेजिटेरियन होता है। और मैंने सुना था कि किसी स्टेट में, इंडिया में ही, अंडे को वाइट फ्रूट बोला जाता है, उजला फल बोला जाता है, लेकिन बाकी जगहों को अंडे अंडे को नॉनवेज बोला जाता है और उसको नहीं खाया जाता है। अब उसमें कितनी सच्चाई है, सच्चाई क्या साइंस ने बोला है, साइंस ये बताता है कि जो अंडा आप खाते हैं वो अंडा वेज है, वेजिटेरियन है, लेकिन हम लोग उस चीज़ को नहीं मानेंगे, बात समझे। हाँ, तो साइंस को इसलिए लोग गाली देते हैं।
इंटरफेयरिंग इन एथिकल प्रॉब्लम्स, कि साइंस जो है वो इंटर इंटरफेयर करता है, हस्तक्षेप करता है एथिकल प्रॉब्लम्स में, नैतिक बातों में, which do not concerns them, जिसमें उसकी कोई दिलचस्पी नहीं है। साइंस की कोई दिलचस्पी नहीं है उन उन चीज़ों में इंटरफेयर करने का, उन चीज़ों में। साइंस अपने में खोज में लगा है, जो चीज़, जिस चीज़ को हम एकदम बोरिंग समझते हैं, साइंस उस पर रिसर्च करने में लगा है। और साइंस ही है, साइंस ही है जिसकी वजह से आज हम अपना जीवन सुखपूर्वक जी रहे हैं। इतने सारे इक्विपमेंट्स, इतने सारे यंत्र, इतने सारे औजार, इतना सारा हमारी सुख सुविधा बढ़ाने वाले जो सामान हम देख रहे हैं, वो सब साइंस की वजह से ही हमारे सामने में है। बात समझ रहे हैं? हाँ, तो साइंस <laughs> का ही यूज़ करके साइंस को ही गाली देना उतना अच्छी बात नहीं है। सच की तराजू पर तौलिए। विच डू नॉट कंसर्न, ठीक, बोथ ऑफ दीज क्रिटिसिज्म, ये जो दोनों क्रिटिसिज्म है, ये जो दोनों जो साइंस के खिलाफ जो बातें कही जाती है, वो कैन नॉट बी राइट, वो सही नहीं हो सकता है। ठीक, चलिए अगला पैराग्राफ देखते हैं। आप लोगों से बस एक ही शिकायत है कि आप लोग ना चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और ना वीडियो को लाइक करते हैं, ना कमेंट करते हैं। तो अगर अच्छा लग रहा है हमारा वीडियोज़, आप बहुत सारा वीडियोज़ आपको मिलेगा और सारा वीडियोज़ आपको बहुत अच्छा सीखने को मिलेगा हमारे वीडियो से, बहुत अच्छी अच्छी बातें और चैप्टर तो हम लोग पढ़ते ही हैं। ठीक है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन आएगा दबा दीजिएगा, ताकि हमारा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। ऊपर में नोटिफिकेशन आ जाएगा जब मैं वीडियो अपलोड करूंगा तो, ठीक है। और लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि हम आपको कैसा लग रहा है वीडियो, तभी ना जो इंस्पिरेशन है, जो उत्साह मिलेगा और वीडियोस जल्दी जल्दी वीडियोस अपलोड करेंगे। चलिए पैराग्राफ नंबर छः देखते हैं क्या है। उसके बाद है now the tendency of the average man, जो औसत आदमी है, जो एवरेज मैन है, जो आम आदमी है, उनकी जो टेंडेंसी है, उनकी जो प्रवृत्ति है, has always been to dwell on the emotional and ethical side of a case, कि वो किसी भी मामले का जो एथिकल और इमोशनल साइड है उसी पर वो निर्भर करता है, उसी को वो देखता है। मतलब इमोशनल जो भावनात्मक जो भाग है किसी भी केस का, कोई भी घटना घट जाती है उसका जो इमोशनल साइड होता है और उसका जो एथिकल साइड होता है, जो धार्मिक भावना होती है, वो बस उन चीज़ों को दो ही चीज़ों से देखता है, एक इमोशनल और एक धार्मिक, रिलीजियस। इन्हीं दो चीज़ों पर वो निर्भर करता है और इन्हीं दो चीज़ों से एक आम आदमी किसी भी घटना को देखता है। रेदर देन ऑन फैक्ट्स, वो फैक्ट को नहीं देखता, वो सच्चाई को, जो असलियत है, जो जो साइंटिफिक जो रीज़न है उसको वो नहीं देखता है। Of the some somewhat dull kind which interest the scientist, और जिन चीज़ों को वो व्यक्ति धार्मिक भावना से या इमोशनल भावना से देखता है, साइंस उसी डल चीज़ों को, उसी बेकार की चीज़ों को एकदम इंटरेस्ट के साथ देखता है, रुचि के साथ देखता है, वो भी साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखता है।
Let me take two examples, चलिए यहाँ पर हम दो एग्जाम्पल लेते हैं। The problem of the American Negro and the problem of disease, American Negro की समस्याएं और बीमारी की समस्याएं। A large number of Americans hold that, कई अमेरिकन्स, कई मतलब खूब बहुत ज़्यादा लाखों Americans hold that the Negro is definitely inferior to the white man, कि जो नीग्रो लोग हैं, जो काले अमेरिकन्स हैं, वो उजले अमेरिकन्स से छोटे हैं, उसकी तुलना में छोटे हैं, मतलब उनकी तुलना में थोड़ा कम महत्व है उनका। वाइट अमेरिकन का ज़्यादा महत्व है और नीग्रो जो है काले अमेरिकन का कम महत्व है। अमेरिका में काले और गोरों के बीच का लड़ाई हुआ था, वो आपने पढ़ा होगा, आप, आप ही के चैप्टर में है वो जो लेसन, लेसन जो है जूनियर जो हैं उनके द्वारा जो लिखा गया है, आई हैव ए ड्रीम जो है मार्टिन लूथर किंग जूनियर के द्वारा लिखा गया है, वो उसी में बताया, वो बात, वो चैप्टर ही है अमेरिका के नीग्रो पीपल की, पीपल की लड़ाई के बारे में। तो वो आप ज़रूर जा कर के देखिए, वीडियो बना हुआ है आई हैव ए ड्रीम का। And should as far as possible, और उन्हें चाहिए, किन्हें चाहिए, लोगों को चाहिए, बी सेग्रीगेटेड फ्रॉम हिम, कि अमेरिकन, वाइट अमेरिकन्स को और नीग्रो पीपल को, दोनों को अलग रखा जाए, क्योंकि दोनों एक ऊंची, जैसे हमारे देश में जाति होती है ना, ऊंची जाति नीची जाति, वैसे ही अमेरिका में वाइट अमेरिकन्स और ब्लैक अमेरिकन्स होते थे। अभी तो भेदभाव नहीं है, अपने इंडिया में भी कहने के लिए भेदभाव नहीं है और वहाँ पर भी कहने के लिए बस भेदभाव नहीं है, लेकिन भेदभाव तो होता ही है हर जगह। उन लोगों को अलग रखा जाए, सेग्रीगेट करके रखा जाए। अदर्स बिलीव दैट, और बाकी जो दूसरे लोग हैं वे बिलीव करते हैं, वे भरोसा करते हैं, he should enjoy the same rights, कि नीग्रो को भी वही अधिकार मिलना चाहिए जो वाइट अमेरिकन्स को मिला है, उन्हें भी उसी अधिकार का आनंद लेना चाहिए। ठीक। The biologist can not decide between them, अब बायोलॉजिस्ट इन चीज़ों में भरोसा नहीं कर सकता, विश्वास नहीं कर सकता, ये चीज़ निर्णय नहीं ले सकता जो बायोलॉजिस्ट है, ठीक, जो साइंटिस्ट है, जो कोई डॉक्टर है, वो ये डिसाइड नहीं कर सकता कि निग्रो पीपल को अलग रखना चाहिए या उन्हें समान अधिकार देना चाहिए। इस, ये साइंस का ये काम नहीं है। He can point out that, वो बस ये बता सकता है कि द निग्रोज स्कल, निग्रो की जो खोपड़ी होती है, जो स्कल होता है, इज़ मोर एप लाइक, वो लंगूर की तरह या बंदर की तरह ज़्यादा होती है than the whites. White American की जो खोपड़ी होती है वो बंदरों की तरह नहीं होती, लेकिन जो ब्लैक अमेरिकन्स होते हैं उनकी खोपड़ी बंदरों की तरह, लंगूर की तरह होती है। But his hairless skin less so, लेकिन उसका जो स्किन है उसके स्किन में बाल कम होते हैं। किसके स्किन में? जो नीग्रो पीपल हैं उनके स्किन में, त्वचा में कम बाल होते हैं, लेकिन फिर वाइट अमेरिकन्स के त्वचा में ज़्यादा बाल होते हैं।
जबकि बंदर के शरीर में कितना बाल होता है। ये साइंस आपको बताएगा। एंड सो फोर्थ, और, और भी इसी तरह की बातें आपको साइंस बताएगा। But he can not note the results of the two divergent political views as to the Negroes. लेकिन नीग्रो के प्रति जो पॉलिटिकल व्यूज, दो अलग-अलग पॉलिटिकल व्यूज जो दिए गए हैं, दो अलग-अलग जो राजनीतिक नज़रिया जो दिया जाता है, उसके बाद उसका जो परिणाम होगा उसके बारे में साइंटिस्ट जो है वो साइंस जो है वो आपको नहीं बताएगा। इन द, और दो अलग-अलग नज़रिया क्या कि दोनों को अलग रखना चाहिए, दोनों को समान अधिकार मिलना चाहिए, इस पर साइंस कुछ नहीं कर सकता है। इन द कंट्री डिस्ट्रिक्ट्स, जो ग्रामीण इलाके के जो ज़िले हैं, जो गांव का जो भाग है, ऑफ द सदर्न स्टेट्स, जो दक्षिणी जो राज्य हैं उसके जो गांव के इलाके में जो डिस्ट्रिक्ट हैं, the birth rate of the Negro, Negro का जो जन्म दर है, population, population exceeds the death rate, वो उनकी मृत्यु दर से बहुत ज़्यादा है। जन्म दर ज़्यादा है, मृत्यु दर कम है, मतलब वहाँ पर नीग्रो पीपल ज़्यादा जन्म लेते हैं गाँव और ग्रामीण इलाके में, दक्षिणी भाग में, और उनकी मृत्यु बहुत कम होती है। इन द सदर्न टाउन्स, लेकिन वहीं पर शहरों में, दक्षिणी शहरों में, and all through the north more Negroes dies, ज़्यादा नीग्रोज जो है वो मरते हैं देन आर बॉर्न, लेकिन शहरों में नीग्रोज का मृत्यु ज़्यादा होता है और उनका जन्म कम हो जाता है, उनका जन्म दर कम हो जाता है शहरों में और उनकी मृत्यु दर बढ़ जाती है। Their high death rates are due to the fact that, उनका जो ये हाई डेथ रेट जो है, उनको जो ये ऊंची मृत्यु दर है वो इस वजह से है कि इन एन एनवायरनमेंट, और कि वे लोग ऐसे एनवायरनमेंट में चले जाते हैं, ऐसे वातावरण में चले जाते हैं suitable to a white man, जो वाइट लोगों के लिए सूटेबल है। मतलब जो शहर है वो उजले अमेरिकन के लिए सूटेबल है और जो गांव का इलाका है वो ब्लैक अमेरिकन्स के लिए, नीग्रो के लिए सूटेबल है। तो साइंस आपको ये बताएगा कि आपके लिए कौन सा जगह सूटेबल है। साइंस आपको ये नहीं बताएगा कि आपको वहाँ पे जाकर रहना है, लड़ाई कीजिए, मुझे ये अधिकार चाहिए, वो। साइंस ये बताएगा कि आपके लिए ग्रामीण इलाके ज़्यादा अच्छे हैं क्योंकि वहाँ पर आपका जन्म दर ज़्यादा है और आपकी मृत्यु दर कम है। दे डाई ऑफ कंजम्पशन, वहाँ पर जो है अब शहरों में लोग कंजम्पशन का मतलब होता है ट्यूबरकुलोसिस, ट्यूबरकुलोसिस टीबी जिसको कहा जाता है, बीमारी का नाम है, एंड अदर डिजीजेज, और अन्य बीमारियों से मरते हैं, टीबी से मरते हैं और बाकी बीमारियों से मरते हैं। Just as the white man dies on the west coast of America, जबकि जो उजला अमेरि-, अमेरिकन जो है, जो वाइट अमेरिकन्स हैं, वे अगर अमेरिका के कोस्ट इलाके में चले जाए, पहाड़ी इलाकों में, ग्रामीण इलाकों में चले जाए, तो वहाँ पर वाइट अमेरिकन्स मरेगा।
The Negroes original home, जो जगह, जो कोस्ट है अमेरिका का, जो पहाड़ी इलाका जो है, वो जो समुद्र तट का इलाका, जो ग्रामीण इलाका है, वो अमेरिका निग्रोज का ओरिजिनल होम है। जो ब्लैक अमेरिकन्स हैं उनका ओरिजिनल होम है। वहाँ पर वाइट अमेरिकन्स मर, अधिक मरेंगे, और शहर जो है वाइट अमेरिकन्स का, उनके लिए वो इन्वायरमेंट सूटेबल है, तो वहाँ पर ब्लैक अमेरिकन्स जो है, निग्रोज जो हैं, वो ज़्यादा मरेंगे। बात समझ रहे हैं? उसके बाद है सो अगर, इसलिए if you keep the Negro, अगर आप निग्रो को रखते हैं आउट ऑफ कार्स, कार से दूर, फैक्ट्रीज, फैक्ट्री से दूर, एंड सो फोर्थ, और इन्हीं बहुत सारी चीज़ों से दूर, और frighten him away from contact with whites, और अगर आप उसे निग्रो, निग्रो पीपल को, ब्लैक अमेरिकन्स को वाइट लोगों के कांटेक्ट में आने से दूर रखते हैं, डरा कर, धमका कर, बाय एन ओकेजनल लिंचिंग, और कभी-कभी उन्हें जान से मार कर, या लिंचिंग जो होता है, मॉब लिंचिंग आप लोग सुन, सुने होंगे, भीड़ अगर किसी को मार देती है तो उसे मॉब लिंचिंग कहा जाता है। तो ओकेजनल लिंचिंग मतलब कभी-कभी किसी निग्रो को मार पीट करके अगर आप भगा कर उसे फैक्ट्रीज और कार से दूर कर देते हैं, you drive him back to the cotton fields, आप फिर से आप उन्हें कहाँ भेज देते हैं, आप उन्हें कॉटन फील्ड्स में, मतलब, अ, रुई के मैदानों में, उनके जंगलों में, वो जहाँ पर रहते हैं, उनका जो ओरिजिनल होम है, जो ग्रामीण इलाके हैं, जो पहाड़ी इलाके हैं, जो नदी का जहाँ पर नदियाँ बहती है, उन इलाकों में अगर आप उसको भेज देते हैं निग्रो पीपल को, ठीक, वेयर ही लिव्स हेल्दीली, जहाँ पर वो एकदम स्वस्थ रूप से वो जिंदा रह सकता है, एंड ब्रीड्स रैपिडली, और तेज़ी से बच्चे पैदा कर सकता है, अपना वंश बढ़ा सकता है, thus creating a Negro problem for future generation. तो आप निग्रो के लिए उनके फ्यूचर जो जनरेशन होंगे, जो उसके आने वाली जो पीढ़ी होगी, उनके लिए आप प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। क्योंकि निग्रो अगर वहीं पर रहेंगे तो स्वाभाविक है वहाँ पर रहेंगे तो वो, अगर कोई व्यक्ति जंगलों में रहने लगे दस लोग बीस लोग, तो उनकी जब जनसंख्या बढ़ेगी तो जंगलों को काटेंगे, फिर घर बनाएंगे, वो भी शहर बन जाएगा। तो निग्रो को जो, निग्रो की जो आने वाली जनरेशन है उसके लिए आप प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। लेकिन वो तत्काल उस समय जो निग्रो लोग वहाँ पर जाएंगे उनके लिए तो अच्छी बात है। खैर, साइंस ये नहीं बताता है कि क्या अच्छी है क्या बुरी है, वो बस आपको फैक्ट बताता है। If you, if you extend the hand of friendship to him, अगर आप उसकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाते हैं, you also infect him with your maladies, तो आप भी उसे इन्फेक्ट करते हैं। उसे जैसे कोरोना, किसी एक व्यक्ति को कोरोना है, आपने सुना होगा, एग्जाम्पल आपको अच्छे से समझ में आएगा।
अगर किसी को कोरोना है वो अगर दूसरे से हाथ मिलाएगा तो उस सामने वाले को भी वो बीमारी हो जाएगी। तो ये कहते हैं कि अगर कोई वाइट अमेरिकन्स नीग्रो पीपल के साथ हाथ मिलाता है तो वाइट अमेरिकन्स की जो बीमारी है, शहर में रहने वाली बीमारी या जो बीमारी है जिस, देखिए अभी ऊपर में कहा गया कि नीग्रो पीपल जब शहर जाते हैं, अमेरिका के शहरों में जहाँ जाते हैं जहाँ वाइट अमेरिकन्स खूब हैं, वहाँ पर नीग्रो पीपल की मृत्यु दर बढ़ जाती है क्योंकि वहाँ पर वो लोग टीबी या अन्य बीमारियों से जल्दी मर जाते हैं। तो अगर कोई वाइट अमेरिकन्स प्यार करने लगे, बहुत मानने मानने लगे, आदर सम्मान करने लगे, ब्लैक अमेरिकन्स को अपने साथ रखने लगे, उससे हाथ दोस्ती का हाथ बढ़ाए, इसका मतलब है कि जो वाइट अमेरिकन्स है वो अपनी बीमारी उसको नीग्रो पीपल को, ब्लैक अमेरिकन्स को दे रहा है। You also infect him with your maladies, आप उसे अपने मेलेडीज से, बीमारी से उस उसे इन्फेक्ट कर रहे हैं, उसे ग्रसित कर रहे हैं। Besides establishing in your midst a reservoir of disease germs, और इसके इसके अतिरिक्त आप अपने बीच में जो जो डिजीज़ जर्म्स है, जो बीमारी का जो जो कीटाणु है, उसको आप लोग अपने बीच में रख रहे हैं। ठीक, मतलब अब वो बीमार होंगे तो इसका मतलब है कि वो आपके बीच में है तो वो उन, उनको बीमारी हुई है, तो बीमार जो है, जो जो डिजीज़ बीमारी का जो जर्म्स हैं, जो कीटाणु हैं, वो भी आपके बीच में, तुम्हारे बीच में रहेंगे। ठीक है, चलिए रहने देते हैं। इसके बाद तीसरा वीडियो में कोशिश करेंगे कि वो पूरा चैप्टर ख़त्म कर दिया जाए। Thank you so much, bye bye, take care.